नमस्कार, स्वागत है आप सभी का कार्यक्रम समागम में। हम अपने इस कार्यक्रम के जरिए आपको देश प्रदेश के उच्च संवैधानिक पदों पर आसीन शख्सियतों से रूबरू करवाते हैं, जिनका सरोकार देश प्रदेश और समाज के विकास से जुड़ा होता है। आज हमारे साथ है मध्य प्रदेश शासन के अतिरिक्त मुख्य सचिव श्री Malay Shrivastava जी। तो आज हम उनसे जानेंगे उनके व्यक्तिगत और प्रोफेशन से जुड़ी बहुत सी बातें। तो नमस्कार मलय जी, आपका हमारे कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सर आ, मैं शुरुआत करूंगी आपके छात्र जीवन से, और वो भी ख़ास तौर पर इसलिए क्योंकि आप भोपाल से ही जुड़े हुए हैं और भोपाल की तंग गलियों से निकला है आपका छात्र जीवन, तो इस बारे में आप कुछ बताइए।
देखिए, जैसा आपने कहा कि मैं भोपाल से ही हूँ, मैं इस चीज़ का बड़ा गर्व महसूस करता हूँ कि भोपाल का हूँ मैं, भोपाल में मैंने पूरी पढ़ाई करी। तो जिस शहर में मैं रहा पढ़ा, उसी शहर उसी प्रदेश में सेवा करने का जो मुझे अवसर मिला है, उसके कारण मैं अपने आप को अत्यंत ही भाग्यशाली समझता हूँ।
तो जैसे सर आपने यहाँ पर सरकारी स्कूल से आपकी शिक्षा प्राप्त हुई, उसके बाद आप एमएससीटी पहुँचे, एमएससीटी से इंजीनियरिंग करने के बाद आप इस उच्च पद पर पहुँचे, तो ये इंस्पिरेशन कहाँ से मिली आपको?
इसका श्रेय मैं अपने माता-पिता को देता हूँ, क्योंकि शुरू से ही पढ़ाई में मैं अच्छा रहा और इत्तेफाक से स्कूल हो या कॉलेज, हर जगह प्रथम रहा। और उनको ये लगा कि मेरा बेटा जो है एकेडमिकली बहुत अच्छा है, तो जो देश की सर्वोच्च सेवा है उसमें इसको आना चाहिए।
मतलब माता-पिता का जो इंस्पिरेशन था वो आपको आज इस मुकाम पर पहुँचाया है उन्होंने।
जी, माता-पिता का इंस्पिरेशन, माता-पिता का आशीर्वाद, मैं तो उसके साथ-साथ किस्मत को भी वेटेज देता हूँ, क्योंकि मैं हमेशा ये मानता हूँ कि एक तरीके की प्रतिभा वाले बहुत सारे लोग होते हैं, कहीं ना कहीं किस्मत, भगवान का आशीर्वाद और बड़ों का आशीर्वाद तो रहता ही है।
जैसे आपकी रुचि के बारे में जानना चाहूँगी, जैसे हम IAS एसोसिएशन की बात करते हैं तो उसमें कल्चर एक्टिविटीज़ होती है, तो उसमें भी आपको भाग लेते हुए देखा है, तो उसमें आप किस फील्ड में ज़्यादा अच्छा?
लाइट म्यूज़िक सुनना, नई जगह घूमना और साथ में लाइट म्यूज़िक में जब भी मौका मिलता है, जैसा आपने देखा IAS एसोसिएशन में भी कुछ एक बार तो मैं गा भी लेता हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि वो भी एक सुकून भी देता है और जो भागम भाग की लाइफ है उससे रिलैक्स भी।
मध्य प्रदेश में तो आप कई डिपार्टमेंट्स में रहे, कई मुख्य पदों पर रहे, लेकिन आपकी प्रतिनियुक्ति देश की राजधानी दिल्ली में भी रही है, तो वहाँ आपका जो कार्य करने का अनुभव और हम कहें कि यहाँ राज्य में कार्य करने का जो अनुभव होता है, उसमें हम किस तरीके का डिफरेंस देखते हैं?
जब प्रदेश में काम करते हैं तो प्रदेश के लिए काम करते हैं, जब भारत शासन में काम करते हैं तो पूरे देश के लिए। तो उस समय जो नीति बनाते हैं वो सिर्फ मध्य प्रदेश के लिए नहीं होती है, वो नीति समस्त प्रदेशों के लिए होती है। तो लगभग सत्रह साल राज्य में काम करने के बाद मैं दो हज़ार सात से दो हज़ार चौदह तक सात साल तक भारत शासन में प्रतिनियुक्ति पे रहा। और फिर मैं अपने आप को सौभाग्यशाली मानता हूँ कि भारत शासन में मुझे ऐसे ऐसे विभागों में काम करने का मौका मिला जिसमें मैं कंट्रीब्यूट काफ़ी कुछ कर पाया। जैसे सबसे पहले मैं ऊर्जा विभाग में रहा जब मैं डायरेक्टर था। ऊर्जा विभाग में जो ऊर्जा का उत्पादन और ऊर्जा को खरीदना, क्योंकि बिजली के बिना तो कुछ नहीं होता है, तो उसकी जो नीति होती है उसको नीति बनाने का मैंने काम किया। उसके बाद मैं टेलीकॉम सेक्टर में मैंने काम किया जब मैं संयुक्त सचिव था, जॉइंट सेक्रेटरी था। और मुझे आपको ये बताते हुए खुशी हो रही है कि ये जो पूरा टेलीकॉम का सिस्टम है, हम सभी जानते हैं मोबाइल के बगैर तो आजकल कोई रह नहीं सकता है। तो मोबाइल के काम करने की जो पूरा सिस्टम होता है, और एक और जो जो आजकल ज़्यादा जिसके ऊपर लोगों की रुचि रहती है वो डेटा की, ब्रॉडबैंड और इंटरनेट की। तो 2011 में मुझे भारत शासन स्तर पर टेलीकॉम पॉलिसी बनाने का मौका मिला। और मुझे जान के बड़ी खुशी होती है कि आज जब मैं देखता हूँ कि हम लोगों ने 2013 में 11 में जो पॉलिसी बनाई थी वो आज सही साबित हो रही है। इसी तरीके से एक और जो प्रोजेक्ट जिसको बनाने में मेरी सहभागिता रही, बहुत ही महत्वपूर्ण, इसको कहते हैं कि प्रत्येक ग्राम पंचायत में दो मेगाबाइट तक का ब्रॉडबैंड की कनेक्टिविटी देना, इसको ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क की कनेक्टिविटी। और आज ये प्रोजेक्ट पूरे देश में इसकी वजह से बड़ी सहूलियत हो रही है। पंचायत स्तर पर डेटा का आदान प्रदान बड़े अच्छे तरीके से होता है।
और इसीलिए हम देखते हैं कि हर गांव में, हर बच्चे के पास, हर किसी के पास आज मोबाइल है। और आज जो ये कोविड का जो समय आया था उसमें उसी की वजह से लोग अपनी पढ़ाई कर पाए, जॉब कर पाए। तो सर एक और बात मैं पूछना चाहूँगी, जब आप बतौर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर थे वहाँ पर, तो उस बारे में आप बताइए, वो जो डिपार्टमेंट था इंडिया ट्रेड प्रमोशन ऑर्गेनाइजेशन।
जी, ये जो तीसरा डिपार्टमेंट था, पहले दोनों डिपार्टमेंट में मैं करीब करीब पाँच साल रहा और आखिरी दो साल इंडिया ट्रेड प्रमोशन ऑर्गेनाइजेशन का मैं एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर था।
जी जी।
ये कॉमर्स मिनिस्ट्री के अंडर में आती है। मैंने कहा मैं सौभाग्यशाली इसलिए मानता हूँ अपने आप को, सामान्य तौर पर जब कोई अधिकारी भारत शासन में प्रतिनियुक्ति पर जाता है तो सामान्य तौर पे पाँच साल की प्रतिनियुक्ति होती है। मैं सात साल रहा और सात साल में मुझे तीन प्रमुख विभागों में काम करने का मौका मिला।
जी।
जैसा मैंने बताया, पावर, टेलीकॉम और commerce. India trade promotion organisation, शायद कभी आप प्रगति मैदान में गए हो, वहाँ ट्रेड फेयर लगता है।
जी, देखा है सर।
ट्रेड फेयर में बहुत सारे देशों के लोग आते हैं, अपनी अपनी एग्जीबिशन करते हैं। और इसके अलावा इंडिया ट्रेड प्रमोशन ऑर्गेनाइजेशन का एक मुख्य जवाबदारी होती है कि भारत का जो ट्रेड है उसको पूरे विश्व में फैलाना।
जी।
तो हम लोग करीब 35-40 देशों में ट्रेड फेयर लगाते थे, वो भले ही जापान हो या एकदम सुदूर का देश भी हो, जैसे साउथ अफ्रीका में चिली, एकदम दुनिया के किनारे पे हो, इटली में हो, फ्रांस में हो, हॉलैंड में हो, जर्मनी में हो।
जी। जी, जी।
और इसके कारण मुझे पूरे विश्व में लोगों से भ्रमण करके, इंटरैक्ट करके और अपने देश का जो ट्रेड है उसको दूसरे देशों में पहुंचाने का भी अवसर मिला। और हालांकि तीनों ही जो मेरे असाइनमेंट्स थे वो बहुत ही चैलेंजिंग भी थे, सेटिस्फाइंग भी थे, लेकिन जो ट्रेड प्रमोशन ऑर्गेनाइजेशन का था वो चैलेंजिंग के साथ साथ एंजॉयबल भी था।
जी, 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 हाँ, क्योंकि इसमें आप कई नए नए लोगों से मिलना,
नए नए लोगों से मिलना, नए देश में भ्रमण करना।
और टेक्नोलॉजी के बारे में पता होना, और बहुत सारे मतलब कई सारी चीज़ें ऐसी कि आपको कई नया नया नॉलेज भी आपको मिला है उससे, और कई जगह तो आप घूमे ही हैं, तो एक वो एक्सपोजर मिला है।
जी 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 बिल्कुल। जी
तो सर हम यहाँ एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद आपके वर्तमान विभाग के बारे में कुछ बात करेंगे।
जी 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 ज़रूर।
जी।
ब्रेक के बाद आपका फिर स्वागत है।
धन्यवाद।
और अब मैं जानना चाहूँगी राष्ट्रीय जल जीवन मिशन जो 2019 में हमारे प्रधानमंत्री जी ने इसकी शुरुआत की है कि घर घर और हर ग्रामीण क्षेत्र में नल कनेक्शन पहुँचे और सबको पानी मिले, तो इसमें जो 2024 तक की जो डेडलाइन रखी गई है, तो आपको क्या लगता है कि इस मिशन की क्या प्रोग्रेस है? हम खास तौर पे मध्य प्रदेश की बात करें।
जल जीवन मिशन, जैसा आपने खुद कहा कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने 15 अगस्त 2019 को लाल किले के प्राचीर से अत्यंत महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट को शुरू किया और उसमें ये लक्ष्य रखा कि 2024 तक जो हमारे देश के संपूर्ण ग्रामीण क्षेत्र हैं उसमें हर घर में नल के माध्यम से, जिसको सामान्य भाषा में टोटी कहते हैं, उसके माध्यम से पानी पहुंचाया जाएगा। इसमें एक चीज़ मैं और आपको बता दूं कि पाँच साल में 2019 से 2024 तक तीन लाख साठ हज़ार करोड़ का प्रावधान, जो मुझे लगता है अभी निकट भविष्य में इससे बड़ा प्रोग्राम कम होंगे या शायद ही कोई हो। और ग्रामीण क्षेत्रों में कुएं और बावड़ी का ज़्यादा इस्तेमाल होता था पीने के पानी के लिए। उसके बाद जो अगला चरण आया उसमें हैंडपम्प खोदे जाने लगे। उसके बाद का जो चरण आया उसमें ये हुआ कि बोरिंग करके उसके माध्यम से किसी स्पॉट सोर्स पे या कुछ एक जगह पे पानी दे दिया। और इसमें ये भी बता दूं मैं आपको कि जिस समय ये प्रोजेक्ट शुरू किया गया उस समय हमारे पूरे देश में कनेक्शंस मुश्किल से साढ़े तीन करोड़ होंगे घरों में, और अब जबकि हम करीब करीब ढाई साल इस परियोजना को हो चुका है और अभी रिसेंटली नौ करोड़ का आंकड़ा टच किया है, तो बड़ी तेज़ी से पूरे देश के सभी प्रदेशों में काम हो रहा है। अब अगर मैं मध्य प्रदेश की बात करूं तो मध्य प्रदेश में करीब करीब एक करोड़ बाईस लाख घरों में कनेक्शन अगर हम दे पाते हैं तो वो करीब शत प्रतिशत कवरेज हो जाएगा। और अभी मैं बताऊं आपको, क्योंकि इसमें हमारा 24 घंटे सातों दिन पूरे महीने भर साल भर काम होता है, और आज की स्थिति में करीब करीब छियालीस लाख साठ हज़ार कनेक्शन, अगर मैं प्रतिशत में बात करूं तो प्रतिशत में लगभग लगभग अड़तीस परसेंट से थोड़ा ज़्यादा हमारा कवरेज है। तो आप ये मान के चलिए कि करीब करीब हमने इकतीस परसेंट का काम किया है। और चूँकि दूसरे प्रदेशों की तुलना में मध्य प्रदेश में यह कार्य देर से शुरू हुआ, तो लगभग लगभग डेढ़ साल में हमने सत्रह लाख से बढ़ के हम लोग आ गए हैं करीब करीब छियालीस लाख पे।
लेकिन हम मध्य प्रदेश की बात करें तो यह सेवेंटी परसेंट वन क्षेत्र माना जाता है मध्य प्रदेश में, तो यहाँ के जो वन ग्राम है वहाँ तक नल कनेक्शन जो पहुँचने की बात की जाए, क्योंकि वहाँ पर जलाशय नहीं है, वहाँ पे कई जगह पर पावर नहीं है, तो फिर ये कैसे संभव हो पाएगा?
हम लोग दो तरीके की स्कीम से पानी पहुंचा रहे हैं। एक ऐसी स्कीम है जो गांव विशेष की होती है, उसको हम सिंगल विलेज स्कीम कहते हैं, एकल ग्राम योजना। और कुछ योजनाएं ऐसी होती हैं जिसको हम समूह ग्राम योजना, मल्टी विलेज की। तो मल्टी विलेज स्कीम में जो योजना होती है वो पचास गांव की भी हो सकती है, सौ गांव की, पाँच सौ गांव की। और जैसा आपने बताया, जो ऐसे क्षेत्र हैं जो tribal areas हैं और जहां आसपास पानी नहीं रहता, वहां पर तो अभी हम मध्य प्रदेश जल निगम के माध्यम से पंद्रह पंद्रह सौ गांव की भी योजना हम लोग क्रियान्वित कर रहे हैं। और वहाँ पे हम ये करते हैं कि इंटेक वेल, मतलब हम जो डैम्स होते हैं बड़े-बड़े, जैसे उदाहरण के लिए मैं आपको बताऊं गांधी सागर डैम, बाण सागर डैम, इन डैम्स में इतना पानी है कि दो दो तीन तीन ज़िले की पूरी आवश्यकता पूरी कर सकते हैं। तो वहाँ हम ये करते हैं कि इन डैम्स के पास जो उपयुक्त लोकेशन होती है वहाँ इंटेक वेल बना लेते हैं, और इंटेक वेल बनाने के बाद हम वहाँ से पानी ले जाके एक बैलेंसिंग रिजर्वायर में लेके जाते हैं। वहाँ तो वाटर ट्रीटमेंट प्लांट रहता है और वाटर ट्रीटमेंट प्लांट से बैलेंसिंग रिजर्वायर से हम डेढ़ डेढ़ सौ किलोमीटर लंबा पाइप डालते हैं और उस पानी से जो हर एक गांव में पानी की टंकी होती है, दो या तीन गांव के बीच में टंकी होती है, उसको भरते हैं और फिर उस टंकी से पानी ग्रेविटी के माध्यम से सभी घरों में जाता है। तो कुल मिला के जो आपने मुख्य एक चुनौती के बारे में कहा, तो एक तरीके से तो ये है कि इस तरीके के क्षेत्रों के लिए हम ऐसा पानी का स्रोत चयन करते हैं जो स्थायी हो, सस्टेनेबल हो, और फिर वहाँ से हम इंटेक वेल, ट्रांसमिशन लाइन और डिस्ट्रीब्यूशन लाइन ओवरहेड टैंक के माध्यम से वहाँ पर पानी उपलब्ध कराते
पहले नल कनेक्शंस के पहले हैंडपंप ही लगाए जाते थे, तो जो ये हैंडपंप लगने के बाद में हम देखते हैं कि उसका संधारण नहीं हो पाता। अगर एक बार वो ख़राब हो जाए, मतलब हमने देखा कई बार ख़राब ही पड़े रहते हैं, तो इसमें आपको क्या लगता है कि ये क्यों ऐसा हो पाता है?
हैं। हैंडपंप के बारे में मैं ज़रूर यहाँ पर बड़े कॉन्फिडेंस के साथ ही कहना चाहूँगा कि हमारे यहाँ पाँच लाख से ज़्यादा हैंडपम्प्स हैं और हैंडपम्प को मरम्मत करने का, संधारण करने की जवाबदारी विभाग के पास है, जिस विभाग का मैं अतिरिक्त मुख्य सचिव हूँ। और इसमें हमारे हैंडपम्प मैकेनिक्स होते हैं और हमारा कम्युनिकेशन का सिस्टम ऐसा है कि हम लोग मैक्सिमम 24 से 48 घंटे में हैंडपम्प ठीक कर देते हैं। अब कुछ एक ऐसी स्थिति आती है जब पानी का स्तर नीचे चला जाता है। जब पानी का स्तर नीचे चले जाता है तो उसमें कुछ अतिरिक्त पाइप डालना पड़ता है, राइजर पाइप जिसको कहते हैं। तो वो पाइप हमारे स्टॉक से लाके डालने में ज़रूर टाइम लग सकता है, तो हो सकता है उसमें दो दिन लग जाए। लेकिन विगत वर्षों में इतने सारे हैंडपम्प का खनन हुआ है, अगर एक दो हैंडपम्प में ऐसी बात आती है तो दूसरा हैंडपम्प चलते हैं। और जहाँ पर पानी ही नीचे चला जाता है, क्योंकि कुछ एक धीरे धीरे जिस तरीके से ज़मीन के नीचे के पानी का दोहन हो रहा है, पीने के पानी के लिए भी, सिंचाई के लिए भी, तो कहीं कहीं पानी काफ़ी नीचे चला गया। तो वहाँ पर फिर हम उस हैंडपम्प को बंद कर देते हैं और कोई ऐसी जगह देखते हैं जहाँ पर पानी निकल पाए। और जब से ये जल जीवन मिशन शुरू हुआ है, मुझे लगता है आने वाले समय में जैसे जैसे हमारा कवरेज बढ़ता जाएगा, वैसे वैसे हैंडपम्प के ऊपर निर्भरता भी कम होती जाएगी।
कम होती जाएगी। जैसे सर आपने बताया कि नल कनेक्शंस की संख्या बढ़ते जा रही है और हैंडपंप की संख्या को कम किया जा रहा है कि जिससे कि जो भूजल है उसका ज़्यादा यूज़ ना हो। लेकिन इसी से जुड़ा हुआ मेरा एक और सवाल है कि जैसे आजकल नए घर बनते हैं और कई जगह पर ऐसा होता है कि rainwater harvesting की तरफ ध्यान दिया जाए, तो उसके लिए आप कैसे लोगों को जागरूक करते हैं कि लोग जो नए घर भी बनाएं तो उसमें भी ये सिस्टम डेवलप करें और ये कंपलसरी हो?
देखिए, आपने बहुत अच्छा प्रश्न पूछा है, क्योंकि दोहन अगर हम करते जाएं और उसकी भरपाई नहीं करेंगे तो अल्टीमेटली ये रिसोर्स लिमिटेड रिसोर्स है। लेकिन बिल्डिंग परमिशन रूल्स में ये प्रावधान किए गए हैं। इत्तेफाक से चूँकि कुछ समय तक, काफ़ी समय मैं भी नगरीय विकास विभाग में रहा, तो उसमें rainwater harvesting के स्ट्रक्चर्स अगर बनाए जाते हैं तो उसमें प्रॉपर्टी टैक्स में थोड़ा कंसेशन भी मिलता है। तो कुल मिला के लोगों को मोटिवेट करने के लिए। लेकिन नल जल योजनाएं जो हैं, नल जल योजनाओं को एक बार तैयार कर दिया विभाग ने, तो उसके बाद इसको हैंडओवर कर देते हैं ग्राम पंचायतों, क्योंकि ग्राम पंचायतों को इसके लिए संसाधन भी मिलते हैं। और एक चीज़ और मैं विशेष रूप से आपको बताना चाहूँगा, अभी जो पंद्रहवें वित्त आयोग के अंतर्गत ग्राम पंचायतों को काफ़ी बड़ी राशि, मतलब अगर पूरे स्टेट की बात करूं तो हज़ार करोड़ से ऊपर की राशि ग्राम पंचायतों को दी गई। और उसमें बड़ा ये स्पष्ट प्रावधान किया है भारत शासन ने कि इसमें से 25 परसेंट राशि आप पेयजल के संबंधी कार्यों पे करेंगे और 25 परसेंट आप रिचार्जिंग ग्रे वाटर ट्रीटमेंट पे करेंगे। भारत शासन के ये भी निर्देश हैं, क्योंकि अल्टीमेटली ये कार्य ग्रामीण क्षेत्रों में होना है और ग्रामीण क्षेत्रों में जब तक पंचायतें इसका महत्व नहीं बताया जाएगा, उनको मोटिवेट नहीं किया जाएगा, तब तक ये कार्य कारगर तरीके से नहीं हो पाएगा। आप जानती हैं कि ग्रामीण क्षेत्रों में मनरेगा के माध्यम से भी काफ़ी अधिक राशि पहुंचाई जाती और उसका एक उद्देश्य तो रहता है रोजगार उपलब्ध कराना, लेकिन रोजगार के साथ साथ ऐसे एसेट्स बनाना जो पूरे गांव के लिए उपयोगी होगा। तो उसमें भी grey water treatment, water recharging और छोटे छोटे जो वाटर के स्ट्रक्चर्स रहते हैं, जैसे बोरी बंधान हो गया, छोटा सा चेक डैम हो गया, छोटा सा स्टॉप डैम हो गया, और कि जहाँ कहीं भी इस तरीके के वाटर कंजर्वेशन और ग्रे वाटर ट्रीटमेंट के काम हुए हैं, वहाँ धीरे धीरे करके पानी का स्तर इम्प्रूव होना शुरू हुआ।
जैसे हम बात करें कि राष्ट्रीय जल जीवन मिशन का जो एक लक्ष्य दिया गया है 2024 तक, समय कम है और सफ़र लंबा है, तो इसी बीच आपके पास बहुत सारी चुनौतियां हैं, चाहे वो हम पानी की बात करें कि पानी, स्वच्छ पानी लोगों तक पहुंचना चाहिए।
देखिए, आपने बहुत सही प्रश्न उठाया है। जैसा मैंने कहा, अभी हम सिर्फ अड़तीस परसेंट तक पहुँचे हैं और समय बड़ा तेज़ी से निकल रहा है। इसमें तो मैं आपके माध्यम से मुझे लगता है माननीय मुख्यमंत्री जी का विशेष तौर पर आभारी हूँ। तो राज्य शासन में जो पीएचई डिपार्टमेंट को जो राशि की आवश्यकता होती है, उसका बजट माननीय मुख्यमंत्री जी ने पिछले साल लगभग साढ़े तीन गुना बढ़ाया और इस साल उसको चार गुना कर दिया। और इत्तेफाक से हमारे आज की स्थिति में मंत्री भी माननीय मुख्यमंत्री जी हैं, उन्होंने इस विभाग के महत्व को देखते ही ये विभाग अपने पास रखा है और उनके बड़े स्पष्ट निर्देश हैं, काम पूरी गति से हो, कोई शिथिलता नहीं हो और गुणवत्ता का विशेष तौर पे ध्यान रखा। गुणवत्ता सुनिश्चित करने के लिए हमने थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन का सिस्टम रखा है और इसमें ज़िला स्तर पर जो जिला और जल स्वच्छता समिति उसके अध्यक्ष कलेक्टर साहब हैं, उपाध्यक्ष यो जिला पंचायत है। हमारी राज्य स्तर की जो समिति है उसके मुख्य सचिव महोदय उसके अध्यक्ष हैं और जैसा मैंने बताया माननीय मुख्यमंत्री जी स्वयं इस विभाग को अपने पास रख रहे हैं तो बड़े बारीकी से इसको मॉनिटर करते हैं। मुझे पूरा भरोसा है जिस तरीके का वित्तीय संसाधन माननीय मुख्यमंत्री जी की तरफ से उपलब्ध कराया गया है, शासन की तरफ से उपलब्ध कराया गया है। और इसमें एक चीज़ और बता दूं, अभी पहले हमने शुरुआत में जब प्रोजेक्ट किया तो ये भी एक कठिनाई आती थी कि पानी तो पहुंच रहा था, इस चक्कर में रोडें ख़राब हो रही। तो इसमें भी एक निर्णय अभी लिया गया है शासन स्तर पर कि हम रोड को काट के जो पाइपलाइन पहुंचाएंगे उसके बाद पाइपलाइन को भर दिया जाएगा और रोड को ठीक करने के लिए, चूँकि अधिकांश ग्रामीण क्षेत्रों की सड़कें ग्रामीण विकास विभाग की होती हैं, तो हम उसकी राशि ग्रामीण विकास विभाग को दे देंगे।
कई जगह हैंडपम्प देखते हैं जिस पे लाल निशान होता है कि उसमें का पानी शायद फ्लोराइड वाला होगा जिसको आप नहीं पी सकते। तो कैसे आप इसकी मॉनिटरिंग रखते हैं कि सब लोगों तक स्वच्छ पानी पहुंचे?
देखिए, गुणवत्ता के बारे में आपने बहुत अच्छा प्रश्न पूछा है और जैसा मैंने जिक्र किया कि मध्य प्रदेश में फ्लोराइड और आयरन वाले कुछ क्षेत्र हैं, फ्लोराइड के ज़्यादा हैं। वो भी इसलिए होता है कि जो हमारा चट्टानें होती हैं नीचे, उसका कुछ स्वरूप इस प्रकार का होता है कि फ्लोराइड का पानी निकलता है। तो उसके दो तरीके के हम लोगों ने समाधान निकाले हैं। एक तो हम दूर से पानी लाने की कोशिश करते हैं जहाँ का पानी शुद्ध हो, और दूसरा वहाँ पर जो गुणवत्ता प्रभावित बसाहटें होती हैं, कभी-कभी ऐसा होता है किसी गांव के अंदर कुछ बसाहट में असर होता है, कुछ में नहीं होता। तो इन बसाहटों का पानी को ठीक करने के लिए एक मशीन आती है, उस मशीन को भी हम लगा रहे हैं और हमारी करीब-करीब मुझे लगता है सौ से ज़्यादा ऐसी बसाहटें थीं जहां पर काम पूरी तेज़ी से चल रहा है और मुझे लगता है अगले दो एक महीने में इन सभी बसाहटों को हम कवर कर लें। एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा, कुछ गुणवत्ता से ही संबंधित है, तो मुझे लगता है सबसे ज़्यादा जल जीवन मिशन का एक जो पॉजिटिव असर है कि महिलाओं का सशक्तिकरण हो। जब स्कीम पूरी हो जाएगी जल जीवन मिशन की, तो इसमें समितियों को सौंपी जाएगी और समिति होंगी ग्राम जल स्वच्छता समिति, और इन समितियों में भी आधी महिलाएं होंगी और इस समिति को ये स्व सहायता समूह के माध्यम से संधारण कर सकते हैं। और एक और ज़रूरी चीज़ जो आपके चैनल के माध्यम से मैं बड़ी विनम्रता से अपने ग्रामवासियों से अनुरोध करना चाहूँगा कि इतनी बड़ी सौगात जो हमको माननीय प्रधानमंत्री जी, माननीय मुख्यमंत्री जी के सौजन्य से मिल रही है, और एक अंतिम चीज़ कि स्व सहायता समूह ने जहाँ जहाँ ये काम को संभाला है, वो स्व सहायता स्व सहायता समूह में भी जहाँ महिलाएं हैं वहाँ ये कार्य बड़े अच्छे तरीके से हो रहा है।
इसी तरीके से अगर स्व सहायता समूह की महिलाएं जिस तरीके से उनको सुनियोजित तरीके से काम करना सिखाया जाता है, उसी तरीके से वो उस काम को करती है और ज़रूर उसमें सफल होती है। तो यहाँ सर हम अपने इस कार्यक्रम को विराम देते हैं और आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप हमारे इस कार्यक्रम में आए।
बहुत बहुत धन्यवाद और मैं आभारी हूँ आपका कि आपके कार्यक्रम के माध्यम से इतनी जो उपयोगी और महत्वाकांक्षी योजना है वो जन जन तक पहुंचेगी। धन्यवाद।
तो आज हमने राष्ट्रीय जल जीवन मिशन के बारे में जाना कि किस तरह देश के शहर, जिले, कस्बों और गांव तक नल के जरिए स्वच्छ जल पहुंचेगा और हमारे देश का हर नागरिक स्वस्थ जीवन जिएगा। तो आज के कार्यक्रम में बस इतना ही। अगले हफ्ते हम फिर हाजिर होंगे फिर किसी नई शख्सियत के साथ। तब तक मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।